नमस्कार बहुत स्वागत है आपका छूई मुई या लाजबन्ती जिसे हम साई प्लांट भी कहते हैं औस दिये गुनों के साथ इसके तांतरिक प्रियोग भी किये जाते हैं तो आज हम आपको दोनों ही चीज़े बताएंगे तो चले पले जानते हैं उसके गुन और फायदे के बारे में चूई मुई यानि कि लाजबन्ती का पौधा आपको तो पता होगा जिसके पत्तियों को अगर टच करें तो अपने अपने वो मुड़ने लगते हैं जैसे कि वो सरमा रहे हैं अब देखिए आप अगर सचमुच में अपने करीब से चूई मुई को पौधा को देखा होगा तो आप बरवस इसके पत्तियों को जरूर चूए होंगे क्योंकि इनकी पत्तियां आपस में सिकुड़ने लगती है हलांकि ये पौधा बारमासी पौधा है और जिसका उपयोग बहुत सारी स्वास्त की समस्याओं को दूर करने के लिए भी किया जाता है वैसे इस पौधे की सरमीली परकृती के कारण इसके बिसे इस अलग पहचान है आप इसको आसानी से पहचान सकते हैं छूए मुई की पत्तियां और जड़ में एंटी वाइरल और एंटी फंगल गुन होते हैं जिस कारण यह कई रोगों से लड़ने में सक्चम भी है अब देखिए जिसे कई वर होता है आँखों की नीचे डाक सर्कल हो जाता है सारी इसकी कमजोरी होती है या फिर आँखों की परिसानी है डाबिटीज की प्रॉब्लम है टॉंसिल है, पेट के कीड़े है, कब्स है, फोड़े, पुंसी, गैस या फिर बबासी जैसी बीमारी से भी बाहर निकलने में ये पौधा मदद करता है खास कर अगर डायबिटीज के रोगी है तो लाजबंती के पौधे का काढ़ा पिलाने से बहुत लाब मिलता है काढ़ा कैसे बनाएंगे, देखिए छुई-मुई की आप 100 ग्राम पत्तियों को 300 ml पानी में डाल कर पाढ़ा बना कर आप डायबिटीज के रोगी को पिलाएं हला कि ये किसी दक्ष जो डॉक्टर है आईरुवेदा चारे उनसे ही आप सला लेकर करें तो ज़्यादा अच्छा है हला कि इसके एक और गुन है कि इसका उप्योग आईरुवेदिक चिकित्सा में ज़्यादा किया जाता है वीज़े तनाव को भी कम करने वाला ये पौधा है और मस्तिस्क का स्वास्त बढ़ाता है यह नएकि मन की जो समस्या है मांसिक टेंसन उसको भी कम करता है माना जाता है कि लाजबंती के पत्तों का चुर्ण गाई के दूद के साथ सुह सामलिया जाए तो पाइल्स में भी लाव होता है और छुई मुई की जड़ और पत्ते दोनों का एक चम्मच चुर्ण गाई के दूद के साथ मिला कर सेवन करे तो आपके लिए पेट की समस्या की मुश्किलें दूर होती है देखिए पथरी बेगरे में भी इस लजवन्ती के पौधे का प्रियोग किया जाता है लेकिन आज हम आपको एक टोटका बताएंगे हलाकि हम आपसे तींचार टोटके सेयर करेंगे तो चलिए हम सुरुआत करते हैं आप वीडियो के अंतक बने रहेगा अभी तक हमने इसके प्रकिर्टी की बात की फायदे की बात की और कौन से बिमारी में कार्याता है ये भी हमने आपको पताया लेकिन क्या आपको पता है लाजवन्ती का पौधा अगर आप घर में रखें तो सुख सम्रिद्धी बढ़ता है अगर आपके घर के गमले में होतो और साथ ही कई तरह की मुस्किल समस्याओं से बाहर भी निकालता है तो चुई मुई का पौधा चुई मुई का मतलब ही होता है सर्मा जाना मुर्जा जाना तो इसके प्रियोग है सबसे पहले हम एक प्रियोग आपको बताएं फिर आगे के टॉपिक पर आएंगे तो सबसे पहला अगर पती-पत्नी में नहीं बनता है या फिर आपके रिष्टे में कोई भी सास है, बहू है या फिर आपके घर में कोई भी रिष्टा हो मा बेटी का हो, मा बेटे का हो, बाब बेटे का हो तो नहीं बन रहा है रिष्टों में आपको लगता है लज्जा सरम है ही नहीं बहुत बार लोग लिहाज के लिए भी रिष्टों का मान डगते हैं तो आपके घर में भी लगे कि ऐसा कुछ हो रहा है आपको लग रहा है ये सही नहीं है घर की आपके बाहर नहीं जाने चाहिए तो ऐसे में आप एक छोटा सा प्रयोग कीजिएगा हलाकि बहुत सारे लोग आधुनी को रहे हैं हमारे कहने का गलत तात परे मत निकालिएगा लेकिन ये परियोग आपके लिए अच्यूक काम करेगा करेंगे किस दिन किसी भी रवी बार या मंगल वार के दिन ये परियोग आप कर सकते हैं देखिए चुई मुई के पौधे के पास एक दिन पहले आपको आना है अगर आप रवी बार करेंगे तो सनी बार के दिन जाए मंगल बार को दिन करेंगे तो सों बार के दिन जाए कभी भी जा सकते हैं सुबह से साम तक के बीच अंधिरा होने के बाद मच जाएगा लाजबंदी के पौधे के पास आप किसी विपात्र में जल ले कर जाएए और कुछ आपको ले नहीं जाना चाहे तो एक सुपाड़ी एक सिका भी रख सकते हैं अगर आपके घर के गमले में हैं तो फिर सिफ जलाब डाल दीजे और उनसे प्राथना करें हाज और कर बिंती करें कि हम आपके पास कल आएंगे हमारे घर में कुछ समस्याएं हैं रिस्तों में प्रेम नहीं है या फिर रिस्तों की समस्या है हम चाहते हैं कि जैसे आप एक लजजा सी गहना ओड़े रहते हैं उसी तरह हमारे भी घर परिवार के लोग एक गहना ओड़े रहे हैं लजजा का और किसी भी तरह का उद्धन्टता ना हो तो आप ये उनसे प्राथना कीजिए और बोलिए कि हम आपको कल लेने आएंगे अगले दिन सुबह थोरा सा मिट्टी कोड़ कर पुरा पेड नहीं उखाड़ना आप थोरा सा जड़ तोड़ लें एक टुकरा भी तोड़ लें तो भी चलेगा और इस जड़ को आप पीस कर पानी में या मिछी चीज में चाय, खीर, कौफी किसी भी चीज में आप मिछाई में भी थोरा सा लगा कर जो बेक्ती को आप चाहते हैं कि आपकी बात माने आप उनको अपने हाथों से खिला सके तो अती उत्तम नहीं तो अपने हाथों से उनके हाथों में दे यकिन मानिए वो आपकी बात नहीं टालेगा आपका कहना मानेगा रिस्ते में कैसी भी प्रॉब्लम होगी वो समाप्त हो जाएगी बहुत सिंपल परियोग है पर कीजे जरूर दूसरा परियोग अगर आपको लगे कि आप उनको नहीं खिला पा रहे हैं तब आप इस चुई में के पौदे का जो थोरा सा अपने जड़ उखाड़ा है न इसको आप सिलवटे पर किसी भी चीज पर घिस लीजे घिसकर थोरा से लेना ज्यादा नहीं लेना घिसकर अपने माथे पर तिलक लगाए और उस बैक्ति के पास जाएए जिससे आप चाहत से वशिकरन का काम करेगा सौने वाला वेक्ति आपकी बात को मानेगा तो दीखे अब हम एक और आपको बात बता दें कि लाजबंती का पौधार घर में हमेशा ही इसान कोन में यानि पूरव उत्तर कोना में ही लगाईए यह ज्यादा अच्छा रहेगा प्रती दिन इसमें जल दें इसकी सेवा करें आपके कुंडली का राहू दोस्ट भी समाप्त होता है घर में धंधाने बढ़ता चला जाता है याद रखिए घर के इसान कोन में ही लगाना है और लाजबंती के पौधा को हमेशा ही याद रखना है आपको दूसरी बात देखिए लाजबंती का पौधा आपके घर में है तो यструкिन मारिए यह पौधा खुदबग खुद आपके रिश्टों की समस्य को तूर करता है घर में मान समान बढ़ जाता है घर में हर को अ दूसरे को समान देते हैं चुकि इसका नाम ही है जू वही लाजबंती अव हम इसको इसका तीसरा प्रिय के पुस्प तूलसी की तरह लाजबंती का पौधा भी अदभुत और गुनों से भरा हुआ है और साथ ही लाजबंती का पौधा आपके घर में है तो आपके घर का नकात्मकुर्जा यूहीं समाप्त हो जाता है इस पौधे में बैगणी रंगे फूल खिलते हैं सनी देप को जाते के बैल, पूस्प दोनों तोि यूट और यह जीवन में खविड़े का पूस्प दोनों ही फूसप लाजबंती आप सनी देप करें गुए बहुत को कबी अर्पे घर कि जीवन में बाग सृब। में नहीं आती बल्कि आपके जीवन की मुश्किले समाप्त हो जाती है लाजबंती के पौधे से धन प्राप्ती के महा प्रयोग किये जाते हैं आकस्मी धनला जिसको हम लोटरी जुआ सट्टा से और मार्केट विगरे कहते उसी से तो लाजबंती यानि की छुई मुई के मौधे में और हाथ जोड़कर बोने मन में मन ही मन बोलिए कि लोटरी वेगरे में आपकी जीत हो और फिर एक बात और कहिए कि आप जब जीत लेंगे तो इस गार्डन के या जो भी मालिक है या जहां भी आपने देखा है वहां पर आसपास कहीं कह दीजे मंदिर में इतना पैसे हैं चलाएंगे वादा कीजिए और या फिर किसी गरीब की हेल्प करेंगे और फिर आप चले आईए और ऐसा आप अगले दिन फिर जाएए और जो भी आपने लाजबंदी का वाधा खरीदा है या फिर आपके घर में है तो वहीं पर जाएए कोई टोके ने इस बात क अब इसके बाद लाजबंदी की कुछ पत्तियों को लाल कपड़े में लपेड कर अपनी दाहिना भुजा में बांद ले और फिर लोट्री टिकट करें पहले दिन वादा लेना है दूसरे दिन जाकर थोड़ी से पत्ति ले लेना है और दूसरे आप बहां में बांदे या अपने पॉकेट में पर्स में रख ले और अगले दिन टिकट खरी दे हलाकि हम यह नहीं कहते कि आप इस प्रयोग को करके टिकट खरी दे लेकिन ऐसा तंत्र सास्त में लिखा है हमने कभी आज माया नहीं हम आपसे जूठा बादा नहीं करेंगे तो आप सो समझ कर कीजिए अगर कोई कोई गलती हो जाए तो प्लीज माप करें हरहर महादेब धन्यवाद